नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. A नाम वालों, आपके जीवन के वो राज जिसे जानना आप चाहते तो हैं पर जान नहीं पा रहे। आखिर आपके दिल में क्या है, आप कैसे होते हैं, आपके जीवन के महत्वपूर्ण समय कौन से हैं, जीवन की मुश्किलें क्या है और कैसे आप इनसे बचें। जिनका नाम ए लेटर से शुरू होता है वो थोड़े हटके होते हैं। ए का मतलब होता है पहला, नंबर वन, हमेशा ही आगे रहने वाले। और ए का मतलब होता है दृढ़ इच्छा शक्ति के मालिक। ए का मतलब होता है सबसे आगे। ए का मतलब होता है सूर्य की तरह चमकने वाला। कहने का तात्पर्य, ए लेटर से जिनका भी नाम शुरू होता है वो जीवन में अपने दम पर वो सब कुछ प्राप्त करते हैं जो वो चाहते हैं। इनके जीवन में इन्हें सब कुछ मिलता है क्योंकि इनके अंदर महत्वाकांक्षाएं हैं, इनके अंदर कॉन्फिडेंस है, ये साहसी हैं। इनकी ताकत क्या है, इनकी कमजोरी क्या है, चलिए जानते हैं विस्तार से, क्योंकि ए नाम वाले जीवन के हर क्षण का आनंद लेने वाले होते हैं। कभी-कभी ये थोड़ा सा निगेटिव हो जाते हैं, कभी-कभी मन में कुछ चिंताएं आ जाती है, लेकिन अगर इन्हें कोई सपोर्ट कर दे, जरा सा भी हौसला बढ़ा दे, तो इनके पंख आसमान में उड़ने को बेकरार होते हैं और ये जो चाहते हैं वो प्राप्त करते हैं। अक्सर देखा गया है कि ए नाम वाले लोग बड़े अधिकारी होते हैं या फिर बिजनेसमैन है तो बड़े बिजनेस होंगे, मैन होंगे, क्योंकि इनके अंदर जो क्षमता है वो सबसे हटके होती है और इनके अंदर सबसे ज़्यादा टैलेंट भरा हुआ है। अब नंबर वन का मतलब ही होता है सब कुछ ज़्यादा, प्यार भी ज़्यादा, तकलीफ भी ज़्यादा, सफलता भी ज़्यादा तो असफलता भी ज़्यादा। कभी-कभी ये भी होता है कि ये चाहते तो बहुत कुछ है पर कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें इनसे छूट जाती है। आखिर क्या है वो चीज़, जीवन के उन क्षण को कैसे आनंद से विभोर कर पाएं, कैसे उन क्षण का आनंद ले पाएं, कैसे जीवन की मुश्किलों से बाहर निकलें, तमाम बातें जारी हैं, अंत तक बने रहें।
आज हम बात कर रहे हैं ए। ए का मतलब होता है सबसे पहला और सबसे ज़्यादा खूबसूरत। ए का मतलब होता है जो सबसे श्रेष्ठ है और जो सबसे खूबसूरत है, जो सबसे ऊंचा है और जो सूर्य का, एक तरह से कहिए जैसे सूर्य का अंक एक होता है, यानी एक नंबर सबसे पहला, अ यानी सबसे आगे, ए उसका भी मतलब ये होता है जहाँ रहेंगे सबसे आगे रहेंगे, इनके पीछे बाकी सभी रहेंगे। इन्हें किसी के सामने झुकना बिल्कुल भी पसंद नहीं, क्योंकि ये खुद में बहुत ही महान होते हैं। और सच है कि वैसे भी जिसके तिसके सामने झुकना भी नहीं चाहिए, और झुकेंगे तो दुनिया और झुकाएगी, ये इनको पता है। तन के रहना इन्हें पसंद है, जो कि इनकी खूबियों में से एक है। कभी-कभी ये खूबी खामी भी बन जाती है, पर ये अच्छा है।
और ये, यही इनकी जो है खूबी इनको सर्वश्रेष्ठ बनाती है, सबसे आगे रखती है, सबसे ऊंचा देती है पद। इनको जीवन में बहुत कम ही हमने ऐसा देखा है कि कभी किसी के सामने झुकना पड़ा है या फिर कभी हार का मुंह देखना पड़ा है। सबों की इज्जत करना जानते हैं और समाज में कैसे रहना है, किनके साथ कैसा निभाना है, ये इनको पता है। इनका एक अलग ही रूल होता है, लेकिन एक खराबी है कि ये दूसरों की थोड़ी सी कभी-कभी सी मजाक उड़ा देते हैं। हालांकि ये लड़कपन में तो शोभता है, पर अगर आपकी उम्र हो गई है, आप एक अच्छे पद पे हैं, आप अच्छे एक जीवन साथी हैं, तब ये आप पे भारी पड़ जाती है। पर आप इन सभी चीज़ों से बचिए। वैसे अगर हम कहें तो ए वालों को थोड़ा क्रोध आता है, हालांकि ये ज़्यादा गुस्सैल नहीं होते हैं, पर थोड़ा सा है, मिलनसार और बहुत ही सुंदर बोलते हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं, मीठा बोलते हैं। ए अक्षर को सबसे ज़्यादा प्रभावशाली अक्षर माना जाता है और ये इसका मतलब होता है साहसी, आत्मविश्वास, जो कि कूट-कूट कर भरा होता है। ए नाम वाले अपने शर्तों पर ज़िंदगी जीना पसंद करते हैं, हर जगह आगे रहते हैं, बहुत ही ज़्यादा महत्वाकांक्षी, यानी नेतृत्व करना इनको अच्छा लगता है। इन्हें एडवेंचर पसंद होता है। कई लोग आपको लगेंगे कि ये तो बहुत इनको ईगो है, लेकिन नहीं, इनको ईगो नहीं होती। ये अपने लाइफ को अपने बलबूते पे जीना चाहते हैं। ये अपनी लाइफ में किसी घुसपैठिए की मदद नहीं चाहते, इन्हें अच्छा नहीं लगता है। ना ही इनको दूसरों से अपनी बातें शेयर करना पसंद होता है। बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, स्मार्ट होते हैं, सेंस ऑफ ह्यूमर तो गजब का होता है और व्यवहारिक तो होते ही हैं। निर्णय लेने की क्षमता अद्भुत। ए अक्षर वाले अगर हम कहें तो रोमांटिक कम होते हैं और ये बहुत ही शांत, सीरियसली रहना पसंद करते हैं, लेकिन जिससे भी प्यार करेंगे हमेशा खुश रखते हैं। हालांकि इन्हें दूसरों के सामने दिखावा पसंद नहीं होता है, खासकर प्यार के मामलों में। हाँ, ये जब अकेले में होंगे तब तो इनके लिए ठीक है, पर जग जाहिर इन्हें पसंद नहीं। ए अक्षर वाले अगर सोच लें कि हमें ये काम करना है तो वो करके ही रहेंगे। थोड़े से चंचल स्वभाव के, थोड़े धैर्य की कमी हालांकि होती है, पर विनम्रता, यानी कि ये बहुत ही ज़्यादा दूसरों के सामने शांत रहते हैं, विनम्र रहते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं। कोई इनकी लाइफ को कंट्रोल करे, ये इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं, फिर तो आपकी उनसे दुश्मनी हो जाएगी।
ए नाम वाले सभी का भला चाहते हैं, सबसे आगे रहते हैं सबों का मदद करने के लिए, लेकिन लोगों के धोखे वाले जो स्वभाव होते हैं इनको पसंद नहीं। इनकी एक अपनी अलग दुनिया होती है और वैसे तो पार्टी और दोस्तों के साथ घूमना फिरना इन्हें पसंद है, पर इनके मन लायक जो रहेंगे उन्हीं के साथ ये रहना पसंद करते हैं, वरना राम सलाम दूर से ही करना अच्छा लगता है इन्हें। अगर हम कहें तो साहसी होते हैं और कहीं भी कठिन समय जब आता है तब ये सबसे आगे बढ़कर सबों की हेल्प करते हैं। फैसला लेने के मामलों में बहुत ज़्यादा सोच विचार करने के बाद ही किसी निर्णय पर पहुंचेंगे और दोस्ती निभाना तो कोई इनसे सीखे। हालांकि थोड़े से धार्मिक भी होते हैं और अपने जो भी ये धर्म के मानने वाले होते हैं उनका, उन पे बहुत आस्था रहता है। गुस्सा इनको आता है, बहुत आता है। अगर हम कहें तो इनका गुस्सा जल्दी शांत नहीं होता। अगर आपका कोई अपना करीबी ए नाम से है, अगर उनको गुस्सा आए तो आप साइड हो जाएं, शांत रहें, वरना इनका गुस्सा सातवें आसमान पे रहेगा। हो सकता है ये घर से बाहर चले जाएं। ज़्यादा गुस्सा आने पर अक्सर हमने देखा है ये शांत स्थान पे चले जाते हैं, फिर कुछ गुस्सा शांत होगा फिर वापस चले आएंगे, लेकिन उस समय इनको ज़्यादा गुस्सा ना ही दिलाएं तो अच्छा है। दिल की बात कहना इन्हें नहीं आता। कभी भी ये दोस्ती या प्यार का इजहार नहीं कर पाते हैं और अपने दोस्तों का लेकिन ख्याल बहुत रखते हैं। किसी को भी ये अपनी, अगर इन्होंने किसी से दोस्ती कर ली तो किसी को बड़ा या छोटा नहीं समझेंगे, बल्कि सब एक से एक बढ़कर दोस्त साबित होते हैं, क्योंकि इनका दोस्त का सर्किल हालांकि छोटा होता है पर जो होता है बहुत अच्छा होता है। औरों से हटकर इनका दोस्ती होती है जो नि-, निभाने जानते हैं और इनकी दोस्ती निभती भी है। लोगों के मन में जो भी बातें होती है वे कह देते हैं। ज़्यादा मौक़ों पर वो ज़्यादातर मौके पे सच बोलते हैं और परफेक्ट बोलते हैं। कई लोगों से हालांकि इनकी नहीं बनती, क्योंकि इन्हें अगर किन्हीं का बात विचार अच्छा नहीं हुआ तो इनसे, उनसे वो दूरी रखते हैं। हालांकि दोस्ती बनाए रखते हैं पर उनके, उनसे दिल की बातें शेयर नहीं करते। हालांकि इनके जीवन में जल्दी ही सफलता मिल जाती है ए अक्षर वालों को, पर कभी-कभी रुकावटें आनी तो हालांकि हम पृथ्वीवासी हैं तो उतार चढ़ाव तो हमारे लाइफ में है, इसलिए थोड़े बहुत उतार चढ़ाव होते हैं। मेहनत भी बहुत करते हैं ए वाले और हर कार्य में सफलता भी मिलती है। अगर हाँ हम कहें धन के मामलों में तो ये धनी होते हैं। धन के मामलों में इन्हें ज़्यादा परेशानियां हालांकि जीवन में नहीं होती, पर अगर ये अपने पैसों का सही इस्तेमाल करें, सही जगह इन्वेस्टमेंट करें तो बहुत अच्छा है, वरना लोग धोखे देने के लिए इनको तैयार बैठे हैं, क्योंकि ये दिल के बहुत सच्चे होते हैं। इन्हें, इनके मन में छल कपट नहीं होता, जिसका फ़ायदा अक्सर इनके दुश्मन उठा लेते हैं। तो आपको इन सभी चीज़ों से बचकर रहना चाहिए।
वैसे आपके दुश्मन भी आपको सलाम करते हैं, इसमें कोई दो बात नहीं है, लेकिन कभी-कभी आपके करीबी ही आपके दुश्मन होते हैं। अगर हम कहें वैवाहिक जीवन के के बारे में तो वैवाहिक जीवन अच्छा होता है, प्रेम रहता है, पर ये समर्पण भी समर्पित रहते हैं अपने जीवन साथी के प्रति, लेकिन इन्हें इनके सोच के विपरीत कोई भी कार्य पसंद नहीं होता। यहाँ पे थोड़ी सी टेंशन वाली बात हो जाती है, पर वैवाहिक जीवन 90 परसेंट मामलों में ए अक्षर वालों का अच्छा होता है। अगर आपका भी नाम ए अक्षर से स्टार्ट होता है तो आप भगवान सूर्य को कम से कम एक बार प्रणाम तो जरूर ही कर लिया करें, चाहे आप किसी भी धर्म के हो, पर वो एक सूर्य ही हैं जो हमारे पृथ्वी को चला रहे हैं, हमारे जीवन को चला रहे हैं, हमारा प्राण है, इसलिए एक बार। दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है, हमें इंतजार रहेगा आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। अगर आप चाहते हैं कोई वीडियो बनाए तो प्लीज़ आपका स्वागत है, आप ज़रूर बताएंगे।